Hello guys, myself Shubham Agarwal from team Ashish. तो अपन ने पिछली Video में ग्लूकोनियोजेनेसिस डिस्कस किया, ठीक है। आगे बढ़ रहे Carbohydrate Metabolism में glycogen metabolism, ठीक है। क्या ओरिएंटेशन रहने वाला है, सबसे पहले थोड़ी बहुत ग्लाइकोजन की बातें करेंगे जो आप सब लोग जानते हो। उसके बाद सिग्निफिकेंस क्या है और साइट कहाँ कहाँ पे रिएक्शन हो रही है। इसमें दो मेटाबॉलिज्म देखेंगे, ग्लाइकोजिनोलाइसिस और ग्लाइकोजेनेसिस, ठीक है। और बाद में उसका रेगुलेशन देख लेंगे, ठीक है। वैसे अभी पिछले पाँच सात सालों में देखा जाए तो ये glycogen metabolism पे क्वेश्चन आना बंद हो गए और जो क्वेश्चन आते हैं वो आपके आते हैं ग्लाइकोजन स्टोरेज डिजीज़ के ऊपर, ठीक है। उस पर भी MCQ आते हैं और जो टाइप वन होता है उसमें क्वेश्चन भी आता है, ठीक है, केस आता है, तो वो अपन अगली Video में डिस्कस करेंगे। बाकी अपन हर चीज़ इसलिए डिस्कस कर रहे हैं ताकि एक लिंक बनी रहे और अच्छे से पढ़ने का मज़ा भी आए, ठीक है। और ये वैसे बहुत आसान है, इसमें कुछ ऐसी बात भी नहीं है, ठीक है। ग्लाइकोजन की अगर मैं बात करूँ तो ग्लाइकोजन क्या है सबको पता है, होमोपॉलीसेकेराइड है ग्लूकोज का। It is homopolysaccharide of glucose with कौन कौन सी चेन लिंकेज होती है इसमें, alpha one four linkage and alpha one six linkage, ठीक है। अल्फा वन फोर लिंकेज होती है वो स्ट्रेट चेन होती है और अल्फा वन सिक्स जो होती है ये आपकी ब्रांच्ड पॉइंट होती है, ठीक है, ये ब्रांच्ड होती है। जैसे अपन मैं बना रहा हूँ ये, ये है अपना ग्लाइकोजन और ये ब्रांचिंग पॉइंट, तो ये अल्फा वन फोर जो है ये आपकी स्ट्रेट चेन है और ये जो ब्रांचिंग में है ये अल्फा वन सिक्स बॉन्ड हो गया, ठीक है। तो ये बेसिक स्ट्रक्चर है ग्लाइकोजन का। इसका फंक्शन क्या है, ग्लाइकोजन का function it is storage site of storage form of glucose, ठीक है। कि बॉडी में ग्लूकोज किस फॉर्म में स्टोर रहता है, ग्लाइकोजन के फॉर्म में, ठीक है, ये भी आप सबको पता है, ठीक है। और मेजर साइट ऑफ स्टोरेज कहाँ पे होता है, ये आपका होता है लीवर के अंदर और स्केलेटल मसल के अंदर, ठीक है। ये major form of storage of glycogen है, ठीक है। अब अपन बात करते हैं कि अपन इसका मेटाबॉलिज्म पढ़ रहे हैं, पर ग्लाइकोजन के सिग्निफिकेंस क्या है। तो सिग्निफिकेंस ये है कि ग्लाइकोजन स्टोरेज फॉर्म है ग्लूकोज का, तो मेजर सिग्निफिकेंस क्या है ग्लाइकोजन की, टू प्रोवाइड ग्लूकोज जब उसकी ज़रूरत हो, to provide glucose during fasting and starvation. और ये बात अपन ने पिछली Video में भी करी थी कि जब भी बॉडी को ग्लूकोज की ज़रूरत होगी, जब ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन हो जाएगा, कैसे मान लो, जैसे मान लो when blood glucose जो है, ब्लड ग्लूकोज को बी जी से लिख रहा हूँ, when blood glucose अगर कम होगा तो क्या होगा कि लीवर का जो ग्लाइकोजन है उसका क्या हो जाएगा, ब्रेकडाउन हो जाएगा, ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन होके और ग्लूकोज बन जाएगा, ठीक है। और ये ग्लूकोज अपनी बॉडी को मिल जाएगा, ठीक है। अभी अपन ने खाना खाया है और ब्लड ग्लूकोज बहुत ज़्यादा है, अब इसमें इसका काम नहीं है, तो क्या होगा, लीवर के अंदर ग्लाइकोजन का डिपॉजिशन हो जाएगा। ग्लूकोज जो है बॉडी के अंदर, जो खाने के अंदर अपन ने खाया है, वो ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर हो जाएगा, तो ग्लाइकोजन का स्टोरेज हो जाएगा, ठीक है। तो ग्लाइकोजन बन जाएगा अपने पास इसमें। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं जिसमें ग्लूकोज से अपन को ग्लाइकोजन बन रहा है, नाम से पता चल रहा है, उसको बोलते हैं अपन ग्लाइकोजेनेसिस, ठीक है।
और जिस प्रोसेस में ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन होकर ग्लूकोज बन रहा है उसको अपन बोलते हैं ग्लाइकोजीनोलाइसिस, ठीक है, कि ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन होकर ग्लूकोज बन रहा है। तो यही दो अपन पढ़ने वाले। मेजर सिग्निफिकेंस यही है कि फास्टिंग और स्टारवेशन की कंडीशन में इसमें से ग्लूकोज का अपन को मिल जाएगा, ठीक है, to provide glucose during fasting and starvation. और एक बात मैंने आपको बहुत इंपॉर्टेंटली जब भी बताई थी आपको कि जो मसल होता है, muscle glycogen cannot made glucose, why, ये क्वेश्चन पूछते हैं। Muscle glycogen cannot made glucose, बताओ क्यों नहीं मेड कर सकते? मसल से ग्लाइको, मसल के ग्लाइकोजन से ग्लूकोज नहीं बन सकता है। ये मैंने पिछली Video में बताई थी, जिसने देखा हो उसको पता होगा कि मसल के अंदर जो होता है आपका glucose six phosphatase enzyme absent होता है, glucose six phosphatase enzyme is absent. और ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज क्या करता है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को आपके बना लेता है ग्लूकोज के अंदर। और ये जो एंजाइम है ये अपना मेटाबॉलिज्म में भी आएगा, मैं रिएक्शन बताऊंगा तो। तो मसल के अंदर ये एंजाइम एब्सेंट है, इसलिए ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से ग्लूकोज नहीं बन सकता, इसलिए जो ये ग्लाइकोजन लीवर का ग्लाइकोजन ही है जो आपका ग्लूकोज बनाता है, ठीक है, क्योंकि मसल में ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज एब्सेंट है, ठीक है। अगर साइट की बात करूँ तो जितनी भी रिएक्शन इस Video में मैं पढ़ाऊँगा, ऑल रिएक्शंस और enzymes related to glycogen metabolism are cytoplasm में ही होते हैं, ठीक है। और मैंने आपको पिछली Video में एक बात और बताई थी कि अपन ने बारह से अट्ठारह घंटे में ये ग्लाइकोजन के स्टोर डिप्लीट हो जाते हैं। ये रिवीजन कर बता रहा हूँ आपको, ये आपको पता होगा कि ग्लाइकोजन के स्टोर डिप्लीट हो जाते हैं। तो अब मेरे को बता दो फटाफट से कि अट्ठारह घंटे बाद कैसे ब्लड बॉडी में ग्लूकोज बनेगा। तो वही अपनी पिछली Video थी जो ग्लूकोनियोजेनेसिस, जो ग्लूकोजेनिक अमीनो एसिड्स हैं उनका ब्रेकडाउन होगा, कैटाबॉलिज्म होगा और ग्लूकोज बनेगा, ठीक है। और बारह से अट्ठारह घंटे तक आपका ग्लाइकोजन काम चला लेता है, ठीक है। ये एक ऐसे ही एक्स्ट्रा बात बताई अपन ने। अब अपन देखते हैं इसका मेटाबॉलिज्म, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं ग्लाइकोजिनोलाइसिस, ठीक है। तो देखते हैं अपन ग्लाइकोजिनोलाइसिस, बता दिया मैंने ग्लाइकोजन का लाइसिस ब्रेकडाउन होके ग्लूकोज बन रहा है, ठीक है। इसमें जो की एंजाइम जो होता है आपका वो होता है ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज, ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज। और इस फॉस्फोराइलेज से मैं अभी बता देता हूँ, इसको याद रखना कि ये जो होता है ये फॉस्फोराइलेटेड फॉर्म में एक्टिव होता है। Glycogen phosphorylase is active in phosphorylated form, ठीक है। तो ऐसे याद रख लेना, phosphorylase is activated in phosphorylated form, ठीक है, क्योंकि अभी मैं रेगुलेशन पढ़ाऊंगा बाद में जब ये काम आने वाला है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला स्टेप वही होता है कि जो आपका ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज है, तो मान लो ये ग्लूकोज है आपका, ग्लाइकोजन मॉलिक्यूल है, मान लो चलो ग्लाइकोजन मॉलिक्यूल है जिसमें एन ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स है, ठीक है। एक ग्लाइकोजन मॉलिक्यूल है जिसमें एन ग्लूकोज मॉलिक्यूल है। तो सबसे पहले एंजाइम आता है ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज, ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज जो कि इसका की एंजाइम है, और ये आपका कन्वर्ट हो जाता है glycogen With N minus one glucose units, ठीक है। एक ग्लूकोज इसमें कम हो गया और वो एक ग्लूकोज रिलीज हुआ आपका एज ग्लूकोज वन फॉस्फेट। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ग्लूकोज वन फॉस्फेट में रिलीज हुआ, ठीक है, ग्लूकोज नहीं बना है, ग्लूकोज वन फॉस्फेट में रिलीज हुआ। तो ये आपकी बहुत इंपॉर्टेंट पहला स्टेप होता है ये जो ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज, और ये की एंजाइम होता है इस पाथवे का, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद इसमें होता है जैसे मान लो ये आपका ग्लाइ-, ग्लाइकोजन का मॉलिक्यूल है, ठीक है, ये मान लो आपका ग्लाइकोजन का मॉलिक्यूल है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है, इसमें से तीन ग्लूकोज की यूनिट्स जो होती है ये ब्रांचिंग में से लीनियर चेन में ट्रांसफ़र हो जाती है। ये कौन से एंजाइम की मदद से होती है, by alpha one four, alpha one four transferase enzyme की मदद से। इसमें से तीन ग्लूकोज मॉलिक्यूल की चेन इसमें ट्रांसफ़र हो गई, अपने पास क्या बन गया, ये तीन इधर और आ गई, ठीक है, और यहाँ पे एक मॉलिक्यूल बच गया, ठीक है। तो ये आपका अल्फा वन सिक्स में एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल बच गया, ठीक है। अपन को समझना है यहाँ पे notes में अपन अच्छे से सब डायग्राम वायग्राम बनाएंगे, यहाँ पे सिर्फ समझने पे ध्यान देना है, notes नहीं बनाने हैं, मैं बार बार कह चुका हूँ ये बात, ठीक है। उसके बाद तीसरा स्टेप जो आता है आपका debranching enzyme, most important step debranching enzyme. नाम से पता चल रहा है डी ब्रांचिंग, क्योंकि ब्रांचिंग के अंदर एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल बच रहा है अपन को, तो डी ब्रांचिंग एंजाइम आता है। और ये डी ब्रांचिंग एंजाइम का अगर नाम कोई पूछे तो आप बता देना कि अल्फा वन सिक्स ग्लूकोसाइडेज इसका नाम होता है, ठीक है, क्योंकि अल्फा वन सिक्स बॉन्ड है, इसको ब्रेक करेगा ये, और ये फिर डी ब्रांचिंग एंजाइम से ये ग्लूकोज जो होता है ये आपका फ्री ग्लूकोज में रिलीज़ हो जाता है, ये आपकी लीनियर चेन बच जाती है, और ये जो ग्लूकोज होता है ये फ्री ग्लूकोज के अंदर रिलीज़ हो जाता है। और ये नोट करना बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ये फ्री ग्लूकोज रिलीज़ हो रहा है, बाकी जितनी भी रिएक्शन है उसमें ग्लूकोज वन फॉस्फेट रिलीज़ होता है, खाली ये एक ग्लूकोज है जो आपका फ्री ग्लूकोज के अंदर रिलीज़ होता है। उसके बाद जो आपका स्टेप फोर होता है, जो आपका एंजाइम आता है phospho glucomutase enzyme, phospho glucomutase enzyme, जो अपने जितने भी ग्लूकोज वन फॉस्फेट अब बनते जा रहे हैं, ये glucose one phosphate in the presence of this enzyme, ये ग्लूकोज वन फॉस्फेट आपका कन्वर्ट हो जाता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट के अंदर, ठीक है। और ये ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बन गया। अब मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि ग्लूकोज कैसे बनेगा, क्योंकि अपन ने ग्लूकोनियोजेनेसिस में देखा था कि लीवर के अंदर glucose six phosphatase enzyme present होता है, glucose six phosphatase enzyme present होता है, और ये ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज एंजाइम की मदद से ये ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट जो है ये आपका कन्वर्ट हो जाएगा ग्लूकोज के अंदर। पर वापस से ये बात बार बार मैं ये बात इसलिए रिपीट करता हूँ कि वाइवा में पूछते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मसल के अंदर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज एब्सेंट होता है तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से ग्लूकोज नहीं बनता, तो ये का ये रहेगा। अब इसके साथ क्या होगा, ये ग्लाइकोलाइसिस अपनी पहली वीडियो ग्लाइकोलाइसिस में जाएगा, ग्लाइकोलाइसिस से फिर एटीपी जो बनेगी वो हेल्प करेगी इस मसल के कॉन्ट्रैक्शन के अंदर, ठीक है। तो इसमें ग्लूकोज नहीं बनता है, मसल के ग्लाइकोजन से कभी भी ग्लूकोज नहीं बनता है, वो glycogen muscle contraction ATP glycolysis, ठीक है। और लीवर का ग्लाइकोजन है उससे अपना ग्लूकोज बन गया, और एक इसमें फ्री ग्लूकोज निकलता है, बाकी जितना भी है वो ग्लूकोज वन फॉस्फेट होता है। तो ये अपनी ग्लाइकोजिनोलाइसिस थी, ठीक है। अभी रेगुलेशन देखते हैं, उससे पहले एक बार ग्लाइकोजेनेसिस भी देख लेते हैं, ठीक है। ग्लाइकोजेनेसिस, क्वेश्चन नहीं आते हैं इस पे, पर क्वेश्चन आए तो भी अपन को लिख सकते हैं, बहुत आसान ही है, ठीक है। ग्लाइकोजेनेसिस की अगर अपन बात करें तो इसमें सबसे पहला स्टेप जो होता है वो होता है एक्टिवेशन ऑफ ग्लूकोज। सबसे पहले इसमें होता है एक्टिवेशन ऑफ ग्लूकोज। कैसे होता है एक्टिवेशन ऑफ ग्लूकोज? जो ग्लूकोज वन फॉस्फेट है, ग्लूकोज वन फॉस्फेट है, ये कैसे बना है? ग्लूकोज था, उससे ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट ग्लाइकोलाइसिस का पहला स्टेप, और ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से अपना फोस्फोग्लूकोम्यूटेस, जो अपन ने पिछली अभी ये रिएक्शन देखी थी, फोस्फोग्लूकोम्यूटेस वाली जो रिएक्शन थी, ये रिवर्सिबल रिएक्शन होती है, दोनों साइड चलती है। तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से ग्लूकोज वन फॉस्फेट बनता है। ये ग्लूकोज वन फॉस्फेट का एक्टिवेशन होता है। इसमें क्या होता है, यूटीपी का एडिशन होता है, और इसमें जो एंजाइम होता है वो होता है यूडीपी ग्लूकोज पायरोफॉस्फोराइलेस, ठीक है। ये आपको रिएक्शन याद करनी है कि ग्लूकोज का एक्टिवेशन कैसे हो रहा है in the presence of UDP glucose pyrophosphorylase enzyme की मदद से, ठीक है। और ये आपका बन जाता है यूडीपी ग्लूकोज, और इसमें एक मॉलिक्यूल रिलीज होता है इनऑर्गेनिक पायरोफॉस्फेट का, ठीक है। तो ये अपना एक्टिवेट हो गया ग्लूकोज यूडीपी ग्लूकोज, ठीक है। तो ये रिएक्शन अपन को ध्यान रखनी है। क्या देखा, यूडीपी यूटीपी का ऐड हुआ ग्लूकोज वन फॉस्फेट में in the presence of enzyme UDP glucose pyrophosphorylase, और ये अपना बन गया यूडीपी ग्लूकोज। अब जो स्टेप टू अपना होता है उसमें अपना जो इसमें की एंजाइम जो होता है वो होता है ग्लाइकोजन सिंथेज। उसमें कौन सा था, ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस, ठीक है। अब ये ग्लाइकोजन सिंथेज क्या होता है कि ग्लाइकोजन का प्राइमर होता है, जैसे ये ये ग्लाइकोजन है तो इसमें एक प्राइमर मॉलिक्यूल होता है, इसको अपन बोलते हैं ग्लाइकोजन प्राइमर या फिर ग्लाइकोजेनिन मॉलिक्यूल, ठीक है। तो ये एक्टिवेटेड ग्लूकोज जो है ना, ये इस प्राइमर पे ऐड होता जाता है। तो ग्लाइकोजन प्राइमर मान लो, ग्लाइकोजन प्राइमर मान लो एन का ग्लूकोज यूनिट्स है उसमें, इसमें ये एक्टिवेट जो आपका ग्लूकोज हुआ है यूडीपी ग्लूकोज, ये ऐड होता जाएगा in the presence of glycogen synthase की enzyme of this pathway. N जो अपना बन जाएगा वो बनेगा ग्लाइकोजन, ये ग्लाइकोजेनेसिस है, एन प्लस वन एक ग्लूकोज इसमें ऐड हो गया यूडीपी ग्लूकोज का, और ये यूडीपी फर्दर रिलीज हो गया, ठीक है। तो एक ग्लूकोज का एडिशन हो गया, ठीक है। पर ये जो ऐड हुआ है ये अभी सीधा लीनियर चेन के अंदर हुआ है, ठीक है। और ग्लाइकोजन कैसा होता है आपका, ब्रांचिंग मॉलिक्यूल, तो आपको सबको पता चल गया कि स्टेप थ्री कौन सा होने वाला है। उसमें डी ब्रांचिंग हो रही थी और इसमें होती है ब्रांचिंग। सो ये ब्रांचिंग होती है by the help of branching enzyme. और ये ब्रांचिंग एंजाइम का भी अगर कोई नाम पूछे तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, पर याद रखोगे तो अच्छी चीज़ है, नहीं रखोगे तो भी कोई अलग से नहीं पूछ रहा। Amylo one four amylo one six trans glucosidase, amylo one four amylo one six trans glucosidase की मदद से ये ग्लूकोज मॉलिक्यूल पे ब्रांचिंग भी हो जाती है, ऐसे ऐसे ब्रांच जुड़ती जाती है, और ये आपका बन गया। ये क्या, इसकी ज़रूरत क्या है, it is needed to create alpha one six linkage, ठीक है। अल्फ़ा वन सिक्स लिंकेज भी बन गई इसमें, तो ये आपका ग्लाइकोजन मॉलिक्यूल तैयार हो गया, ठीक है। ब्रांचिंग बन गई, ये ऐसे हो गया, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ समझना है अपन, अच्छे से नोट्स में सब चीज़ लिख रखी है अपन ने, बार बार मैं ये बात कह रहा हूँ, ठीक है। तो अब अपन देखते हैं रेगुलेशन कैसे हो रहा है इसका।
रेगुलेशन के अंदर हार्मोनल के अंदर आप मेरे को बता दो, सबसे पहले अपन ने दो तीन वीडियो में देख लिया, सबको पता है इंसुलिन ग्लूकागोन का क्या खेल है, तो ठीक है। इंसुलिन क्या करता है आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करता है, decrease blood glucose, blood glucose को कम कर रहा है मतलब इट स्टिमुलेट्स ग्लाइकोजेनेसिस, ठीक है। इंसुलिन एनाबॉलिक हार्मोन होता है, इट स्टिमुलेट्स ग्लाइकोजेनेसिस, ठीक है, ग्लूकोज के फॉर्मेशन को कम करता है। और इसी तरह से इसके अपोजिट ग्लूकागोन और एपिनेफ्रिन क्या करते हैं, ये जो करते हैं ये ब्लड ग्लूकोज को बढ़ाते हैं, बढ़ाते हैं इसका मतलब दे सपोर्ट ग्लाइकोजिनोलाइसिस, ठीक है। तो ये तो अपन को पता है, पर इसके अंदर मैकेनिज्म कैसे क्या हो रहा है वो भी पूछते हैं, ठीक है। तो कैसे क्या हो रहा है वो अपन देखते हैं, ठीक है, क्योंकि ये भी पूछते हैं, कई बार पूछते हैं कि इसका मैकेनिज्म कैसे हो रहा है, ये लिखने से खाली नंबर नहीं मिलेंगे आपको, ठीक है। अगर मैकेनिज्म बात करें अपन, तो मैकेनिज्म अगर अपन देखें तो कैसे क्या चल रहा है, तो अपन ने सबने पढ़ा है हार्मोन के अंदर, आपने फिजियोलॉजी में आशीष सर से पढ़ा है कि ये एपिनेफ्रिन जो है, एपिनेफ्रिन जो है और आपका ग्लूकागॉन है, ये कैसे हार्मोन्स है, प्रोटीन हार्मोन्स है। प्रोटीन हार्मोन्स ये कैसे एक्ट करते हैं, सेल मेम्ब्रेन पे बाइंड करते हैं और फिर ये एक्टिवेट करते हैं adenyl cyclase enzyme, adenyl cyclase enzyme को एक्टिवेट करता है। और एडेनाइल साइक्लेज क्या करता है, आपका एटीपी में एटीपी को कन्वर्ट कर देता है साइक्लिक एएमपी के अंदर, ठीक है। अब ये साइक्लिक एएमपी बना, इससे ही सब कुछ खेल होगा, ठीक है। अब ये साइक्लिक एएमपी साइटोप्लाज्म के अंदर आता है और ये जो प्रोटीन काइनेसिस होते हैं, प्रोटीन काइनेसिस जो कि इनएक्टिव होते हैं, उनको ये कन्वर्ट कर देता है एक्टिव प्रोटीन काइनेसिस में, ठीक है, एक्टिव प्रोटीन काइनेसिस में, ठीक है। फिर ये एक्टिव प्रोटीन काइनेस क्या करते हैं, जो आपका फॉस्फोराइलेज काइनेज है, फॉस्फोराइलेज काइनेज है, वो भी इनएक्टिव होते हैं, उनको ये एक्टिवेट कर देते हैं, ठीक है। तो फॉस्फोराइलेज काइनेज एक्टिव बन गए, एक्टिव मैं पूरा पूरा नहीं लिख रहा हूँ, बस आपको समझना है। और ये फॉस्फोराइलेज काइनेज से फिर क्या करते हैं, जो आपका ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज है, जो कि की एंजाइम है, ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज, ये इनएक्टिव फॉर्म में होता है और ये इनएक्टिव फॉर्म में होता है डीफॉस्फोराइलेटेड फॉर्म में, ठीक है। क्योंकि मैंने बताया था कि फॉस्फोराइलेज जो होता है वो फॉस्फोराइलेटेड फॉर्म में एक्टिव होता है, तो ये आपका कन्वर्ट कर देता है ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज एक्टिव फॉर्म में, और ये एक्टिव फॉर्म हो जाता है फॉस्फोराइलेटेड फॉर्म होता है एक्टिव फॉर्म, ठीक है। तो इसी तरह से अपन ने देख लिया कि ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज अगर एक्टिवेट हो गया तो आपका जो ग्लाइकोजन है वो टूट के ग्लूकोज बना लेगा, ठीक है। तो इट प्रमोट्स ग्लाइकोजिनोलाइसिस। तो अपन ने जो लिखा था कि एपिनेफ्रिन और ग्लूकागॉन इट प्रमोट्स ग्लाइकोजिनोलाइसिस, तो कैसे करते हैं उसका मैकेनिज्म ये ध्यान रखना है। और इसी तरह से ये इनिबिट भी करते हैं ग्लाइकोजन सिंथेसिस को। कैसे करते हैं कि ये जो प्रोटीन काइनेसिस है ना एक्टिव वाले आपके, ये ग्लाइकोजन सिंथेस, ग्लाइकोजन सिंथेस जो होता है ये एक्टिव होता है और ये एक्टिव होता है डीफॉस्फोराइलेटेड फॉर्म में, ठीक है। डीफॉस्फोराइलेटेड फॉर्म में ये एक्टिव होता है, उसको ये कन्वर्ट कर देता है ग्लाइकोजन सिंथेस इनएक्टिव फॉर्म में बाय फॉस्फोराइलेटिंग इट, और ये फॉस्फोराइलेटेड फॉर्म में इनएक्टिवेटेड हो गया, इसलिए दे इनिबिट ग्लाइकोजन सिंथेसिस, ठीक है। अपन जो देखेंगे रेगुलेशन ऑफ ब्लड ग्लूकोज, उस सब में ये रिलेटेड होने वाला है। जो अपनी रेगुलेशन ऑफ ब्लड ग्लूकोज की Video होने वाली है उसमें सब आप मुझे पढ़ाने वाले हो, ठीक है। तो ये बातें अच्छे से समझनी है, ठीक है। तो यही था अपना ग्लाइकोजन का मेटाबॉलिज्म अपन ने देखा था। ये अपन ने देखा इसका कि ग्लाइकोजन में अपन ने ग्लाइकोजन देखी, उसकी सिग्निफिकेंस, ग्लाइकोजिनोलाइसिस और ग्लाइकोजेनेसिस देखी और रेगुलेशन। तो रेगुलेशन अपन ने हार्मोनल तो देख लिया, ठीक है। और कैसा रेगुलेशन होता है इसका, तो एक एलोस्टेरिक रेगुलेशन भी होता है। एलोस्टेरिक रेगुलेशन इसमें कैसे क्या चलता है कि मान लो अगर ग्लूकोज है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट है और एटीपी है, तो अगर ये ऑलरेडी प्रेजेंट है तो ये क्या करेंगे, विल इनिबिट ग्लाइकोजिनोलाइसिस, के ग्लूकोज की पहले से ही प्रेजेंस है तो ये इनिबिट करेंगे इस प्रोसेस को, ठीक है। तो ये एलोस्टेरिक मैकेनिज्म है। और एक इसमें एक बात ध्यान रखनी है कि जो कैल्शियम होता है आपका, कैल्शियम आयंस जो होते हैं ये क्या करते हैं, एक्टिवेट ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस, ठीक है। तो अब इसमें मेन बात ये ध्यान रखनी है अपन को इस Video के अंदर, ये बात कभी नहीं बोलनी है, ये दो लाइन जो मैं बोलने वाला हूँ नोट कर लेना बहुत अच्छे से, कि जो ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज है, फॉस्फोराइलेज ऐसे ही याद करना, it is active in phosphorylated form, it is active in phosphorylated form, ठीक है, और it is inactive in dephosphorylated form, ठीक है, दोनों एक ही बात है। और ग्लाइकोजन सिंथेज जो है ये जस्ट इसका opposite, it is active in dephosphorylated form, active in dephosphorylated form के अंदर ये एक्टिव होता है, ठीक है। तो यही इसको ही अपन बोलते हैं biochemistry के लैंग्वेज में बोले तो कोवेलेंट मॉडिफिकेशन, ठीक है, कि कोई भी एंजाइम फॉस्फोराइलेटेड फॉर्म में एक्टिव है ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज, और ग्लाइकोजन सिंथेज एक्टिव है आपका डीफॉस्फोराइलेटेड फॉर्म के अंदर, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल बहुत अच्छे से याद रखनी है, और ये मैकेनिज्म जो अपन ने देखा वो बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है। एक फाइनल अगर अपन समरी बनाए glycogen metabolism की, तो ठीक है, ग्लाइकोजन जो था अपना, और ग्लाइकोजिनोलाइसिस में कौन सा की एंजाइम था अपना, ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस, ठीक है, ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस। मान लो इस ग्लाइकोजन में एन मॉलिक्यूल है, तो ये जो होगा ये आपका ग्लाइकोजन एन माइनस वन में, और इसमें जो ग्लूकोज रिलीज होता है वो कैसे होता है, मैंने आपको बताया था ग्लूकोज वन फॉस्फेट की फॉर्म में, ठीक है। फिर ये फॉस्फोग्लूकोम्यूटेज में जाके ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, और लीवर है तो ग्लूकोज बना लेगा, और मसल है तो ग्लाइकोलाइसिस में जाके एनर्जी प्रोवाइड करेगा, ठीक है। और इसमें इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, सो ये ग्लूकोज वन फॉस्फेट बनता है। और इसका अगर हार्मोनल रेगुलेशन भी देखें तो एपिनेफ्रिन और ग्लूकागॉन जो होते हैं इसको स्टिमुलेट करते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया ग्लाइकोजिनोलाइसिस, लाइसिस की समरी हो गई, ठीक है। तो ये अपनी ग्लाइकोजिनोलाइसिस की समरी हो गई। इसी तरह से अगर ग्लाइकोजेनेसिस की भी समरी बनानी है तो मान लो ये ग्लाइकोजन है विथ एन मॉलिक्यूल है, अब अपन को ग्लाइकोजेनेसिस करनी है तो ग्लाइकोजन एक और ग्लूकोज इसमें जुड़ जाएगा। कैसे जुड़ेगा? वही अपना एक्टिवेटेड ग्लूकोज जुड़ेगा, यूडीपी ग्लूकोज जो है एक ग्लूकोज इसमें जुड़ गया एंड यूडीपी इसमें निकल जाती है। इसमें एंजाइम कौन सा होता है? ग्लाइकोजन सिंथेज। ये कौन से फॉर्म में एक्टिवेट होता है? डिफॉस्फोराइलेटेड फॉर्म में ये एक्टिव होता है, ठीक है। और इसको स्टिमुलेट कौन करता है? तो इंसुलिन जो होता है वो इस, इस ग्लाइकोजेनेसिस को स्टिमुलेट करता है, एनाबॉलिक हार्मोन है, ठीक है। और अपन रेगुलेशन ऑफ ब्लड ग्लूकोज देखेंगे ना, जब अच्छे से ये सब रेगुलेशन जो भी ओवरऑल पाथवे जितने भी पढ़ रहे हैं ना उस सब में अपन रेगुलेशन ओवरऑल देखेंगे कि ग्लूकोज का कैसे रेगुलेशन हो रहा है। पर हर Video के साथ अब अगर आप समझते जाओगे तो वहाँ पे आसान रहेगा, ठीक है। तो देखते हैं अपना कुछ रहा तो नहीं है इसमें। तो अपन ने glycogen metabolism देखा ही है, बहुत आसान सा है और क्वेश्चन भी इस पर इतने अभी तक नहीं आते, ठीक है। तो ग्लाइकोजन देख लिया अपन ने, सिग्निफिकेंट साइट देख ली, ग्लाइकोजिनोलाइसिस, ग्लाइकोजेनेसिस और इसका रेगुलेशन देख लिया, ठीक है। अगली Video जो अपनी होने वाली है ग्लाइकोजन स्टोरेज डिजीज़ के अंदर, उसमें अपन अलग अलग डिजीज़ टाइप करेंगे। उसमें टाइप वन जो होती है वॉन गर्क डिजीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, और बाकी जितनी भी डिजीज़ है वो MCQ पर्पज़ से इंपॉर्टेंट है। उसमें कौन कौन से एंजाइम डेफिशिएंट होते हैं वो अच्छे से अपन डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगली Video में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।